उद्योगपति गौतम अडानी के मुद्दे को लेकर सुप्रीम कोर्ट ने बड़ा ऐलान किया है। कोर्ट ने इस मामले की जांच के लिए खुद एक कमेटी का गठन करने का फैसला किया है। सरकार ने सीलबंद लिफाफे में एक्सपर्ट पैनल का सुझाव दिया था, जिसे कोर्ट ने खारिज कर दिया। देश की सबसे बड़ी अदालत ने Adani के मामले में कहा कि जांच के लिए बंद लिफाफे में सरकार की तरफ से भेजे गए सुझावों को स्वीकार नहीं किया जाएगा, क्योंकि इस मामले में पूरी पारदर्शिता चाहिए। दरअसल सुप्रीम कोर्ट में Adani Hindenburg मामले को लेकर सुनवाई हुई। सेबी के लिए पेश सॉलिसिटर जनरल ने कमेटी के सदस्यों के नाम और उनके अधिकार पर जजों को सुझाव सौंपे। सॉलिसिटर जनरल ने कहा कि हम चाहते हैं कि सच सामने आए, लेकिन बाजार पर इसका असर न पड़े। किसी पूर्व जज को निगरानी का जिम्मा सौंपने पर कोर्ट फैसला ले सकता है। सीजेआई ने कहा कि आपने जो नाम सौंपे हैं वो दूसरे पक्ष को न दिए गए तो पारदर्शिता की कमी होगी, इसलिए हम अपनी तरफ से कमेटी बनाएंगे। हम आदेश सुरक्षित रख रहे हैं। इससे पहले सुनवाई के दौरान वकील विशाल तिवारी ने कहा कि कंपनियां अपने शेयर की ज़्यादा कीमत दिखाकर लोन लेती हैं, ये भी जांच के दायरे में होना चाहिए। वहीं इस मामले में वकील एम एल शर्मा ने कहा कि शॉर्ट सेलिंग की जांच हो। सीजेआई ने कहा कि आपने याचिका दायर की है तो बताइए कि शॉर्ट सेलर क्या करता है। दरअसल इससे पहले सुप्रीम कोर्ट ने सरकार को विशेषज्ञों का एक पैनल गठित करने का सुझाव दिया था, जिस पर केंद्र सरकार ने सहमति जताई थी। सरकार की तरफ से सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता ने अदालत में सुनवाई के दौरान कहा कि सेबी और दूसरी नियामक संस्थाएं इस तरह के हालात से निपटने में पूरी तरह समर्थ और सक्षम हैं, लेकिन कोर्ट अगर अपनी ओर से कोई कमेटी का गठन करता है तो भी सरकार को कोई ऐतराज नहीं है। कोर्ट ने सॉलिसिटर जनरल से कहा कि कमेटी के लिए प्रस्तावित नामों की सूची सीलबंद लिफाफे में जमा कर दी जाए, लेकिन अब कोर्ट ने इसे पारदर्शिता से जोड़कर खुद कमेटी बनाने का ऐलान कर दिया है। 24 जनवरी को हिंडनबर्ग की रिपोर्ट आई थी, जिसके बाद से Adani ग्रुप के शेयरों में उठापटक का दौर जारी है। हिंडनबर्ग ने अपनी रिपोर्ट में दावा किया है कि Adani ग्रुप की लिस्टेड सात कंपनियां पिचासी फीसदी ओवरवैल्यूड हैं। रिपोर्ट में यह भी दावा किया गया है कि Adani समूह दशकों से स्टॉक हेरफेर और मनी लॉन्ड्रिंग में लगा हुआ है। हालांकि Adani ग्रुप की तरफ से इन आरोपों को सिरे से खारिज कर दिया गया है। अमेरिका की रिसर्च फर्म हिंडनबर्ग की रिपोर्ट आने के बाद से Adani ग्रुप के शेयरों में सत्तर फीसदी तक की गिरावट आ चुकी है। इससे पहले Adani समूह का मार्केट कैप करीब 10 लाख करोड़ रुपए से ज़्यादा घट चुका है। शेयरों में आई सुनामी का असर Adani समूह के मुखिया गौतम अडानी पर भी साफ दिखाई दिया है। 24 जनवरी को जब ये रिपोर्ट आई थी, उस समय गौतम अडानी पैसे के मामले में दुनिया के चौथे सबसे अमीर आदमी गिने जाते थे, लेकिन अब Gautam Adani Bloomberg billionaires index में 20 पायदान फिसलकर 24 नंबर पर आ चुके हैं और 16 फरवरी की उनकी कुल संपत्ति 4.39 लाख करोड़ रुपए दर्ज की गई थी। News Tak ब्यूरो।